नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे नेपाल और यूएसए के बीच जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप का क्वालिफायर मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। पूरे प्लेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, dream11 प्रेडिक्शन देखेंगे, dream11 की टीम भी मैं आपको बताऊंगा और अगर लास्ट तक बने रहते हो तो लास्ट में मैं आपको ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स भी बताऊंगा। शुरुआती मैचेस है दोस्तों इस टूर्नामेंट, अगर हम बात करें world cup qualifier वाले, ये शुरुआती मैचेस है, दोनों ही टीम एक एक मैच खेल के आ रही हैं। तो अभी लोग कैसे टीम बना रहे हैं, अभी लोग सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग टीम बना रहे हैं, लोगों के पास ना तो स्टैट्स है ना ही लोगों के पास नॉलेज है। तो यहाँ पे जीतने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। आज के मैच में भी आप बहुत बढ़िया विनिंग्स कर सकते हैं, लेकिन विनिंग्स करने के लिए वीडियो देखना इंपॉर्टेंट है यार। काफ़ी सारे लोग सोचते हैं कि यार सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग बना देते हैं टीम, बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा बहुत इधर उधर करेंगे तो विन कर जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हमें हमारे पास अगर नंबर्स हैं, किसी भी चीज़ में अगर आपको बेहतर करना है तो उसके बारे में थोड़ी सी स्टडी करनी पड़ती है। तो यहाँ पे मैं आपके लिए सारा कुछ डेटा लेके आया हूँ, कौन सा प्लेयर क्या कर सकता है, क्या लास्ट प्लेयर में, क्या लास्ट मैचेस में जिन प्लेयर्स ने दोनों ही टीम से अच्छा किया है वही प्लेयर्स बेस्ट हैं, क्या वही इस मैच के अंदर करेंगे? बिल्कुल ऐसा नहीं है। कुछ डिफरेंट प्लेयर्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, लो सिलेक्शन और हाई रिवॉर्ड वाले प्लेयर्स भी आपको मैं बताने वाला हूँ, साथ ही साथ डिफरेंट कैप्टन। तो वीडियो पे अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और लास्ट तक बने रहना। अगर पसंद आता है तो ही आप लाइक करना। बाकी वीडियो में अब हम बात करते हैं हर एक प्लेयर के बारे में, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आज के मैच के बारे में हम आ जाते हैं, सीधे आज के मैच के बारे में बात करते हैं। बाकी लास्ट मै-, लास्ट मैचेस के बारे में थोड़ा बहुत बता दूं तो भाई world cup qualifier भी मैं कवर कर रहा हूं, साथ ही साथ टीएनपीएल के मैचेस भी मैं कवर कर रहा हूं। तो टीएनपीएल के मैचेस की भी टीम और world cup qualifier में भी जितने भी मैचेस चल रहे हैं, दो मैचेस होते हैं साढ़े बारह बजे, कोई एक मैच मैं कवर करता हूं जिसमें मुझे विनिंग के ज़्यादा चांसेस लगते हैं। बहुत सारे मैचेस कवर करने की मेरी बिल्कुल कोशिश नहीं होती, मेरी कोशिश होती है एक दिन में दो से तीन मैचेस कवर करो और सारे मैचेस में आपको विन कराओ। पाँच से छः मैचेस कवर करके एक दो मैचेस विन करने से कोई भी मतलब नहीं है भाई, फिर आप प्रॉफिट और लॉस बराबर ही हो जाएगा। लेकिन मैं दो से तीन मैचेस कवर करता हूं और मेरी पॉसिबिलिटी होती है कि दो से तीन मैचेस में से आपको सेवेंटी से एटी परसेंट विनिंग्स कराई जाए। हंड्रेड परसेंट विनिंग्स नहीं होती, कई बार हार भी जाते हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली सेवेंटी से एटी परसेंट हमारी विनिंग्स होती है। चलिए अब हम सीधा टीम्स के बारे में बात करेंगे या पिच रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ, विनिंग्स तो यार लगातार हो ही रही है। ये थोड़ा सा पहले वाला मैच है, लास्ट मैच का भी रिजल्ट ही नहीं आया, लास्ट मैच का रिजल्ट आएगा, आई होप उसमें भी आपने, आ, हम काफ़ी बढ़िया विनिंग करेंगे। चलिए आ, मैं आपको सबसे पहले तो यार टेलीग्राम चैनल थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो जो भी मेरा दोस्त अभी तक टेलीग्राम पे नहीं आया, वीडियो देखता है तो यार टेलीग्राम पे आ जाओ, क्योंकि वीडियो में जो टीम होती है एक तरीके से डेमो टीम होती है। फाइनली एक आध दो चेंजेस बनते हैं तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराता हूँ। जैसे मान लीजिए अगर किसी प्लेयर को मैंने वीडियो वाली टीम में कैप्टन करके रखा है, लास्ट मैच वो खेला था और प्लेयर भी अच्छा है, लेकिन टॉस के बाद पता चलता है भाई वो प्लेइंग इलेवन में ही नहीं है, तो उसके बाद क्या कैप्टन की चॉइसेस हैं या किस प्लेयर के साथ हम जाएंगे, वो अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिलता है। तो टेलीग्राम की इंपॉर्टेंस आप समझ गए होंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और डिस्क्रिप्शन से भी ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे टैप करना, CricBrain Telegram नाम से, वहाँ पे भी ब्लू कलर की लिंक दिखेगी, उस पर टैप करोगे तो सीधा आप टेलीग्राम पे आ जाओगे। एकदम फ्री है, कोई भी पैसा देने नहीं है, एकदम आसान है ज्वाइन करना। I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। काफ़ी कम लोग हैं, आप लोग सोच रहे होंगे सर इतने से लोग हैं, क्या आप सही में बढ़िया टीम्स देते होगे? भाई लोग कम है, लेकिन कभी जाके लोग भी ज़्यादा हो जाएंगे। लोग थोड़ा सा बड़े लोगों को ज़्यादा वीडियोस देखते हैं जिनके पास 200-300 के जिनके पास व्यूज़ आ जाते हैं, लेकिन व्यूज़ भी ज़्यादा नहीं है भाई, चैनल भी छोटा है, लेकिन विनिंग्स बहुत तगड़ी है। लगातार 10 मैचेस आप खेल के देखो, अगर आपकी विनिंग्स ना हो तो फिर भाई चैनल को लीव भी कर सकते हो। काफ़ी बढ़िया विनिंग्स हो रही है, काफ़ी बढ़िया वीडियो में मैं आपको एनालिसिस करके देता हूँ। बाकी किसी की भी वीडियो आप देख लेना, किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, सब भाई बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन सब यार सिर्फ आपको नंबर्स रीड करके दे देते हैं। सारे जो भी नंबर्स हैं नंबर्स रीड करके स्टैट्स बता के और वीडियो खत्म करते हैं, सिर्फ एक टीम बता के। लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कंडीशन के अकॉर्डिंग कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है। सिर्फ नंबर्स के बारे में हम बात नहीं करते, हम different player, low selection player और साथ ही साथ ग्रैंड लीग की टीम्स के बारे में भी बात करते हैं, इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो तो फाइनल टीम आपको मिल जाएगी। चैनल आपने मैंने ऑलरेडी बोल दिया है और आपने ऑलरेडी मान भी लिया है, चैनल आपने सब्सक्राइब कर दिया है और वीडियो अगर पसंद आए तो लास्ट तक रुकना, वीडियो को लाइक कर देना। चलिए सीधा आगे बढ़ते हैं और अब हम बात कर लेते हैं मैच के बारे में, थोड़ा सा मैच पर फोकस कर लेते हैं। यहाँ से थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू हो जाता है, तो ना तो आपको ये वाला पार्ट स्किप करना है। काफ़ी सारे लोग मैं देखता हूँ शुरुआत से मिड एंड तक वीडियो को स्किप कर देते हैं, सीधा टीम्स देख लेते हैं और कॉपी कर देते हैं। भाई टीम्स कॉपी करना आपको करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप प्लेयर्स के बारे में सुनते हो ना, हर एक प्लेयर के बारे में अगर आप जानते हो तो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है। सिर्फ इस मैच में काम नहीं आएगी भाई, नेपाल का जब भी मैच आएगा, यूएसए का जब भी मैच आएगा, तब आपको याद आएगा कि हाँ यार उस टाइम मैंने वीडियो देखा था, मुझे इस प्लेयर के बारे में ये बात पता चली थी, उसको मैं कैप्टन कर सकता हूँ, तो बाद में भी आपके काम आएगा। इसलिए जो स्टैट्स होते हैं ना, जो भी अब जो सेक्शन में कवर कर रहा हूँ वो भी इंपॉर्टेंट है, वहां तक भी पूरा आप वीडियो देखो, पूरा वीडियो देखोगे तो ज़्यादा फायदा होगा। चलिए यहाँ पे अब हम दोस्तों बात करते हैं वेन्यू के बारे में। ताकाशिंगा स्पोर्ट्स क्लब में मैच होगा, हरारे में जिम्बाब्वे में मैच है। लास्ट थ्री मैचेस देख सकते हो, 297 बने, 131 बने, 145 बने और पेसर्स ने 26 विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने 21 विकेट निकाले हैं। तो यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं दोनों ही टीम की बैटिंग थोड़ी सी बढ़िया हो रही है। अगर आप वर्ल्ड कप के मैचेस देखोगे, दोनों ही टीम अपने लास्ट लास्ट मैचेस अगर दोनों ही टीम के आप देखोगे 290 के आसपास स्कोर बनाया है, तो दोनों ही टीम की बैटिंग ऑर्डर में बढ़िया कुछ हमें देखने को मिलता है। बॉलिंग देखते हो तो बॉलिंग भी ठीक ठाक है। वनडे है, टी ट्वेंटी नहीं है कि आपको डेढ़ सौ या सौ के आसपास स्कोर दिखेगा। वनडे में हम देखते हैं नॉर्मली लोग अब हर टीम 300 के आसपास पहुंच जाती है। तो मैं इस मैच में एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि जो भी टीम फर्स्ट बैट करेगी 250 से 300 के बीच स्कोर बना सकती है। ये वाले मैचेस मेरे अकॉर्डिंग या तो टी ट्वेंटी वाले होंगे या तो उन टीम्स के होंगे जो उतना बेहतर नहीं करती हैं। लेकिन दोनों ही टीम का एक एक मैच हम देख चुके हैं, बैटिंग काफ़ी अच्छी है, बढ़िया स्कोर करते हुए नजर आ रही है। एक बात आप कॉमन देखते हैं, विकेट्स गिर जाते हैं, विकेट्स गिरते हुए नजर आ रहे हैं टीम्स के। और आप वर्ल्ड कप में देख रहे हैं भाई जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है ना उसके विकेट्स गिर जाते हैं, डेथ ओवर्स में मारने के चांसेस होते हैं और भाई जब प्लेयर मारने जाएगा तो कई बार विकेट भी खो देता है, तो डेथ ओवर में विकेट गिरते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी पेसर्स ने 26 विकेट निकाले, स्पिनर्स ने 21 विकेट निकाले।
क्वालिटी पेसर, क्वालिटी स्पिनर दोनों को रखना मैं आपको हमेशा से कहता हूँ। पिच पे अगर स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट है, अगर बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट है तो आप स्पिनर्स के साथ जाएं, लेकिन अगर थोड़ा बहुत सपोर्ट है, कई बार पिच रिपोर्ट आती है कि पिच पिच रिपोर्ट जो आती है वो खुद कंफ्यूज कर देती है कि हाँ पेसर्स को भी सपोर्ट है, स्पिनर्स को भी सपोर्ट है। लेकिन मैं आपको एक क्लियर फंडा बता देता हूँ, जो भी क्वालिटी का पेसर है ना, जो क्वालिटी बॉलर है, जिसके स्टैट्स अच्छा बोल रहे हैं, उसको कभी भी मिस मत करना। चाहे स्पिनर्स फ्रेंडली पिच हो तो पिच हो तो आप पेसर्स को मिस कर देते हो, और पेसर फ्रेंडली हो तो स्पिनर्स को मिस कर देते हो। जो क्वालिटी बॉलर है उसको स्किप नहीं करना। बाकी अगर स्पिन फ्रेंडली है तो एक्स्ट्रा स्पिनर रख सकते हो, और अगर पेसर्स फ्रेंडली है तो एक्स्ट्रा पेसर्स रख सकते हो। लेकिन जो एक्सपीरियंस प्लेयर है, जो अच्छा करते हुए आ रहा है, आप उसको मिस नहीं कर सकते। पिच रिपोर्ट अगर हम रीड करें तो यहाँ पे देख सकते हो स्लो ट्रैक रहने वाली है, बैटिंग सरफेस बैटिंग के लिए स्लो ट्रैक रहेगी। और साथ ही साथ अगर आप देखें बैटिंग और बॉलिंग दोनों को थोड़ा सा ठीक ठाक ही रहेगा, मतलब एवरेज पिच रिपोर्ट हम कह सकते हैं। बैट्समैन भी ठीक करेंगे, बॉलिंग बॉलर्स भी थोड़ा सा बढ़िया करते हुए नजर आएंगे। इसका मतलब 250 से 300 के बीच स्कोर रहेगा। और यहाँ पे देख सकते हो जो भी टीम टॉस जीतेगी फर्स्ट बैट करने को देखेगी और फर्स्ट बैटिंग में थोड़ा और बढ़िया स्कोर टारगेट देने की कोशिश करेगी। हालांकि आप लास्ट के मैचेस देख रहे हो, चेस करने वाली टीम जीत रही है और चेजिंग ही प्रेफर कर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधा आ, हम हेड टू हेड के बारे में बात कर लेते हैं। हेड टू हेड ऑलरेडी खेले जा चुके हैं। कितने मैचेस हुए हैं भाई? पांच मैचेस हुए हैं। नेपाल ने तीन मैचेस जीते हैं और यूएसए ने एक मैच जीता है। यूएसए ने सिर्फ एक मैच जीता है और लास्ट जो मैच था पिछले साल खेला गया था वही यूएसए ने एक मैच जीता है। तो दोनों ही टीम में से स्ट्रॉन्ग कौन है? नेपाल। हम अगर हेड टू हेड सिर्फ देखें तो नेपाल स्ट्रॉन्ग है, और अगर ओवरऑल देखें तो मुझे दोनों ही टीम टक्कर की नज़र आती है भाई। कोई भी टीम अच्छा कर सकती है, कोई भी टीम विन कर सकती है। दोनों ने लास्ट मैच हारा हुआ है, दोनों ने लास्ट मैच में अच्छा भी किया था लेकिन विन नहीं कर पाई है। आज के मैच में मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई आज के मैच में कोई भी टीम जीत सकती है, दोनों स्ट्रॉन्ग है। मैं किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं किसी को बोल रहा हूँ कि भाई ये टीम जीत सकती है, कोई भी जीत सकती है, जो अच्छा खेलेगा वो जीत जाएगा। यहाँ पे हम बात करें यूएसए ने 245 बनाए थे, नेपाल 206 बना पाई थी, और यहाँ पे देख सकते हो 39 से यूएसए ने मैच जीत लिया था। लास्ट मैच के स्कोर कार्ड देख ही सकते हो, जो हेड टू हेड हुआ था, जोन्स ने 43 बनाए थे, गजानंद सिंह ने बनाए थे 58, अली खान ने तीन विकेट निकाले थे, नेत्रा वलकर काफ़ी बढ़िया बॉलर है, लास्ट मैच में भी विकेट निकाले, तीन विकेट, आरिफ शेख तिरसठ रन, कामी ने बढ़िया रन बनाए थे और लमी शानी ने भी विकेट्स निकाले थे। तो ये ला, लास्ट मैच हो गया। क्या एकदम सेम ही मैच होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं होगा भाई, मैचेस डिफरेंट होते हैं, सेम मैच नहीं होता है। ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि कौन सा प्लेयर हेड टू हेड में अच्छा करते हुए नजर आ रहा है। एक ही मैच है तो भाई एक मैच से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तीन मैचेस नेपाल ने जीते, एक मैच जीता है यूएसए ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधा पॉसिबल इलेवन के बारे में बात कर लेते हैं। नेपाल की ये पॉसिबल इलेवन लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है, आप रीड कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। स्क्रीनशॉट लेके रख लो तो आपको बैटिंग ऑर्डर का आइडिया लग जाएगा और फिर इसके अकॉर्डिंग आप टीम बना सकते हैं किसका बैटिंग ऑर्डर क्या है। और साथ ही साथ यहाँ से दोस्तों आप ये वाला सेक्शन भी इग्नोर ना किया किया ना किया करें, क्योंकि यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि भाई राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, राइट आर्म फास्ट मीडियम है, left spinner, left arm spinner है। तो यहाँ से आपको पता चलता है कि भाई कौन सा प्लेयर क्या करता है, कौन सी बॉलिंग है, लाइट राइट आर्मर है, बैटिंग ऑर्डर क्या है, सब कुछ आपको पता चलता है। तो आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अब हम बात कर लेते हैं प्लेयर्स के बारे में। इंपॉर्टेंट सेक्शन है भाई, इग्नोर मत कर देना और ना ही स्किप करना। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं भुर्तेल के बारे में। कौशल भुर्तेल बाईस का एवरेज, बेहतर, इतना बेहतर तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन लास्ट मैच में फोड़ दिया है बंदे ने, लास्ट मैच में 99 कर दिए। तो आज के मैच में मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है, लेकिन डर के चलते रखना पड़ेगा, स्मॉल लीग में रखना पड़ेगा। 99 कर दिया है और सारे ओपोनेंट्स के पास अब आपको स्मॉल लीग में मिल जाएगा, तो यार हमें भी अपनी टीम में रखना पड़ेगा। बाकी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में मैं जरूर ड्रॉप करूंगा, हो सकता है आज के मैच में फेल हो जाए, क्योंकि 22 का एवरेज उतना बेहतर नहीं होता है। लास्ट मैच में 99, रीसेंट फॉर्म अच्छा चल रहा है, उसके चलते भी आप रख सकते हो। बॉलिंग से उम्मीद मत करना, बॉलिंग ज़्यादा करते नहीं है और बॉलिंग में ज़्यादा विकेट्स भी नहीं है। तो भुर्तेल का क्या करना है, टीम में रख लो, कैप्टन वाइस कैप्टन मत करो। काफ़ी सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन कर देंगे, मेरी टीम के डेफिनेटली नहीं होंगे। आसिफ शेख के बारे में बात करें, ये अच्छे प्लेयर है, ये अच्छे प्लेयर है, बत्तीस का एवरेज है। लास्ट मैच भी आप देख लो छियासठ रन किए, उसके पहले 52 रन, 43 रन। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, साथ ही साथ एवरेज भी काफ़ी अच्छा है। लास्ट मैच में भी अच्छा करके आ रहे हैं, साथ ही साथ विकेट कीपर है, तो भाई बहुत सारे प्लस पॉइंट है, तो डेफिनेटली आप अपनी टीम में रखें। कैप्टन वाइस कैप्टन इनको भी मत करो, टीम में डेफिनेटली रखो, टीम से मिस मत कर देना। विकेट कीपर में यही बेहतर बैट्समैन हमें नजर आ रहे हैं। कौशल मल्ला के बारे में बात करें, तेईस मैचेस, उनतीस का एवरेज, अठारह विकेट, बेहतरीन प्लेयर और साथ ही साथ बॉलिंग का भी ऑप्शन देते हैं। बॉलिंग में विकेट तो नहीं मिला है लास्ट मैच में, लेकिन बढ़िया बॉलिंग कर रहे थे, मैंने देखा था। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हो बैटिंग से भी कुछ स्कोर करेंगे, बैटिंग का भी पूरा मौका है, टीम में डेफिनेटली रखना। डिफरेंट वाइस कैप्टन अगर करना है तो कर सकते हो, क्योंकि मौका प्लेयर के पास पूरा है और स्टैट्स भी ठीक ठाक है। यहाँ पे देख लो भाई, बोर्तेल से बेहतर स्टैट्स तो बेहतर एवरेज तो यहाँ पे हम देख रहे हैं मल्ला का है, और मल्ला भाई बॉलिंग भी करके देंगे, विकेट्स भी निकालेंगे। तो अगर भुर्तेल को कैप्टन कर रहे हो तो भाई उनसे बेहतर तो फिर आप मल्ला को कर लो। कौशल मल्ला, कुशल मल्ला भी आज के मैच में ठीक चॉइस है, वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं। बाकी मैं थोड़ा चाह रहा हूँ यूएसए के साइड से किया जाए, मुझे यूएसए कंपैरेटिवली हल्की सी स्ट्रॉन्ग लग रही है। रोहित पौंडेल के बारे में बात करें, टीम के कैप्टन है, सैंतालीस मैचेस, तैंतीस का एवरेज, बढ़िया एवरेज है। बॉलिंग लास्ट मैच में करने की कोशिश तो की है, दो ओवर्स डाले थे, विकेट कोई नहीं मिला। एक अच्छे बैट्समैन है, अगर हम नेपाल से बात करें, किसी बैट्समैन पर भरोसा किया जा सकता है जिसका एवरेज तीस के ऊपर है और जिसने लगातार बढ़िया भी किया है, तो रोहित पौंडेल है, टीम के भी कैप्टन है, आज के मैच में थोड़ा सा बढ़िया करते हुए नजर आ सकते हैं। आरिफ शेख के बारे में बात करें, पच्चीस का एवरेज, छः विकेट निकाले हैं, लास्ट मैच में कुछ नहीं किया है और बॉलिंग से भी कुछ किया नहीं है, तो एवरेज भी ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहा है। बाकी बॉलिंग आप देख ही सकते हो भाई, सिर्फ छः विकेट निकाले हैं तो बॉलिंग अच्छी है नहीं, और बैटिंग में सिर्फ पच्चीस का एवरेज है। तो फर्स्ट बैट अगर आ रही है तो फिर भी अगर नहीं मिल रहा है कोई प्लेयर तो रख लेना, अदरवाइज मत रखना, आप दूसरे प्लेयर के साथ जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, गुलशन झा के बारे में बात करें, सत्रह मैचेस चौदह विकेट बत्तीस का एवरेज, बेहतरीन प्लेयर है, बैटिंग भी अच्छी है, साथ ही साथ बॉलिंग भी अच्छी है। लास्ट मैच में एक विकेट भी निकाल दिया है, तेरह रन भी बनाए। तो गुलशन झा सिलेक्शन परसेंटेज कम है, सिलेक्शन परसेंटेज कम है, नहीं समझ आ रहा है क्यों है। सिलेक्शन परसेंटेज मैंने देखा शायद सेवनटीन परसेंट के आसपास है फिलहाल तो, बाकी हो सकता है फाइनली जाके बढ़ जाए। तो ये आज के मैच में आपके डिफरेंट प्लेयर हो सकते हैं। स्टैट्स भी काफ़ी बढ़िया बोल रहे हैं, सत्रह मैचेस, एक्सपीरियंस तो ज़्यादा नहीं है लेकिन जितना भी किया है बढ़िया किया है। सत्रह मैचेस में चौदह विकेट्स भी निकाले हैं। नेक्स्ट प्लेयर पे आ जाते हैं दीपेंद्र सिंह एरी। यहाँ पे देखो सत्रह का एवरेज बत्तीस विकेट, बढ़िया प्लेयर, मोस्ट इग्नोर्ड प्लेयर। एक और इग्नोर्ड प्लेयर हमें मिल रहा है जिनका एवरेज भी बढ़िया है और साथ ही साथ बॉलिंग भी करके देंगे। रिसेंट फॉर्म देख लो, लास्ट मैच में सिर्फ छह रन किए। तो इसलिए मैं बोलता हूँ जब भी टूर्नामेंट शुरुआत होता है ना तो लोग लास्ट मैच के अकॉर्डिंग टीम बना देते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि भाई एक मैच फेल हो गया है, उसके पहले देख लो दस रन दो विकेट निकालें, इस मैच में कोई विकेट नहीं, चौंतीस रन एक विकेट, प्लेयर अच्छा, सत्रह का एवरेज बत्तीस विकेट। बैटिंग से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद करना, बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद मत रख, मत रखना। सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, सत्रह का एवरेज है, बॉलिंग से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद रख सकते हो, बैटिंग ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन आज के मैच में डिफरेंट अगर करना है तो दोनों में से किसी एक को आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में रख सकते हो। नेक्स्ट प्लेयर के बारे में बात करें, भीम शार्की, छत्तीस का एवरेज, मैचेस थोड़े से कम खेलें इसलिए यार मैं उतना मौका नहीं मान रहा हूँ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं मान रहा हूँ। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, बैटिंग ऑर्डर हल, हल्का सा भी ऊपर होता ना तो छत्तीस का एवरेज भाई बहुत बेहतर होता है। इनके कैप्टन से भी बढ़िया एवरेज है, पॉन्डेल का भी तैंतीस का एवरेज है। अगर यहाँ पे आप शार्की की बात करें छत्तीस का एवरेज है, बैटिंग ऑर्डर नीचे, हल्का सा बैटिंग ऑर्डर ऊपर हो तो आप अपनी टीम में रख सकते हैं, अदरवाइज फिर बैटिंग आने का खतरा रहता है, भाई कितनी बैटिंग मिली क्या बैटिंग मिली, तो फिर रिस्क रह जाएगा, इसलिए नहीं है टीम में। करण केसी की बात करें, इकतालीस मैच इकसठ wicket, ignored player, ignored player भाई नेपाल से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर इग्नोर हो रहे हैं। हेड टू हेड भी देखा भाई ने तीन विकेट निकाले, बैटिंग तो खास है नहीं, बैटिंग ज़्यादा उम्मीद करना भी ना मत, अगर आ भी जाती है तो थोड़ा बहुत कर देंगे। रिसेंट फॉर्म खराब है, लेकिन अगर करियर विकेट्स देखोगे इकसठ विकेट निकालें इकतालीस मैचेस में, हर मैच में एवरेज एक से दो विकेट के आसपास निकाल सकते हैं। आज के मैच में फर्स्ट बॉल आ रही है, थोड़ा बेहतर उम्मीद की जा सकती है, रख सकते हो। फर्स्ट बॉल यूएसए की आ रही है तो फिर वहां से हम डेथ बॉलर्स रखेंगे। सोमपाल कामी के बारे में बात करें, सैंतालीस मैचेस तिरसठ विकेट बीस का एवरेज, भैया के पास बैटिंग भी है, भैया के पास बॉलिंग भी है, और बॉलिंग सेक्शन में दे के रखें। इग्नोर कर दिया सब लोगों ने क्योंकि है एक ही विकेट निकाला है। आज के मैच में कामी से उम्मीद कर रहा हूँ कि बैटिंग से भी थोड़ा ठीक करेंगे, बैटिंग से हेड टू हेड में देखा भाई सैंतालीस किए थे, बैटिंग से भी अच्छा कर सकते हैं, बॉलिंग से भी अच्छा कर सकते हैं। बीस का एवरेज बॉलर के लिए काफ़ी बढ़िया होता है और विकेट्स हर मैच में एक एक दो दो निकाल रहे हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग अगर नेपाल की आ रही है तो फिर डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे कामी, कामी अगर कामी मेरी टीम में रहेंगे, नहीं तो केसी मेरी टीम में रहेंगे। दोनों में से कोई एक को मैं अपनी टीम में रखूंगा और अगर मैं मैनेज कर पा रहा हूं तो दोनों को भी अपनी टीम में रखूंगा अगर फर्स्ट बॉलिंग आ रही है तो। लमीचाने की बात करें, काफ़ी बढ़िया प्लेयर, चवालीस मैचेस में एक सौ चार विकेट, लगभग हर मैच में दो से तीन विकेट लेते हैं। कल लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं निकाला है, आज के मैच में फर्स्ट बॉल आती है तो दो से तीन विकेट फिर से, दो से तीन विकेट फिर से हैं। जीएल में डिफरेंट कैप्टन करना है, कर सकते हो भाई, कर सकते हो। मैं फिर वही कहूँगा कि भाई लास्ट मैच में कुछ नहीं किया है तो कैप्टन तो किसी का ही नहीं मिलेगा, तो ग्रैंड लीग में आप कुछ टीम्स में कैप्टन भी रख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पे तो किसी को मौका मिल नहीं रहा है, और अगर मिलता है तो टॉस के बाद पता चल जाएगा, उसके बाद मैं आपको फाइनली टेलीग्राम पे बता दूंगा। चलिए अब सीधा आ जाते हैं हम यूएसए के पॉसिबल 11 के बारे में। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पॉसिबल 11 लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है। टीम हार गई है तो हो सकता है फोर्सफुली एक आध दो चेंजेस हमें देखने को मिले, फिलहाल तो कोई चेंज देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए यही लास्ट मैच के अकॉर्डिंग पॉसिबल 11 है। और यहाँ पे रीड भी कर सकते हो कौन सा प्लेयर क्या करता है, स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। मैं सीधा प्लेयर्स के बारे में बात करूंगा, आप इसको सीधा एक बार रीड कर लो। चलिए प्लेयर्स के बारे में सीधा बात कर लेते हैं। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, और जो लोग स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते हैं ना, टीम्स में दिखाता हूँ तब भी काफ़ी सारे लोग बोलते हैं सर जल्दी से आपने हटा दिया, स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए। आप पॉज कर सकते हो, वीडियो को रोक सकते हो और वहाँ पे फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अब हम प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं। स्टीवन टेलर, अगर बेस्ट प्लेयर बोले किसी को यूएसए के साइड से तो स्टीवन टेलर का भी नाम आता है, बिल्कुल आता है। और देख भी सकते हो लास्ट मैच में 28 का एवरेज है, बढ़िया एवरेज है, क्या बहुत ही कमाल है, बहुत कमाल नहीं है लेकिन अच्छा एवरेज है। और साथ ही साथ विकेट्स भी हैं, विकेट्स भी हैं, हर मैच में बॉलिंग भी कर रहे हैं और बैटिंग भी कर रहे हैं। लास्ट मैच देखोगे 18 पे आउट हो गए, बैटिंग से तो कुछ नहीं किया, बॉलिंग से 3 विकेट निकाल दिए, बॉलिंग से 3 विकेट निकाल दिए। उसके पहले वाले मैचेस देखो 79, 81, रिसेंट फॉर्म अच्छा चल रहा है। उसके पहले बॉलिंग नहीं की है, लास्ट मैच में बॉलिंग की है, 3 विकेट निकाल दें तो भैया के पास कॉन्फिडेंस भी है, और कॉन्फिडेंस है तो आज के मैच में भी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो कैप्टन करना है तो कैप्टन कर सकते हो यार, ओपनर भी है, हो सकता है 70-80 रन भी कर जाएं, पूरा मौका है। और बॉलिंग भी यार 10 ओवर डालेंगे, लगभग पूरे 10 ओवर डालेंगे और हो सकता है 2 से 3 विकेट ले जाएं। तो टेलर कैप्टन की अच्छी चॉइस है, आप अपनी टीम का कैप्टन कर सकते हो, हो सकता है मेरी टीम के यही कैप्टन हो। मोडानी की बात करें, 27 का एवरेज है और 27 का एवरेज है मतलब प्लेयर अच्छा है, प्लेयर अच्छा है, आपको अपनी टीम में रखना है तो रख सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा उन प्लेयर्स पे ज़्यादा फोकस करता हूँ जो आपको कुछ ओवर्स भी डाल के दें और कुछ ओवर्स डाल के दें। अगर आप बैटिंग में आउट हो गए तो कुछ ओवर्स डालेंगे तो वहाँ पे बॉलिंग में आपको विकेट मिल जाए, या तो एटलीस्ट आपका 35 के आसपास एवरेज हो। अगर सिर्फ बैट्समैन हो तो 35 के आसपास एवरेज हो, और अगर बैट्समैन नहीं हो तो ऐसे ऐसे बॉलर हो या ऐसे ऑलराउंडर हो जिनके जिनके विकेट्स भी निकालने के चांसेस हो और जो बैटिंग से भी अच्छा करे। तो इसलिए मोडानी मेरी टीम में फ़िलहाल नहीं है। बाकी फर्स्ट बैट अगर आती है तो आप अपनी टीम में रख सकते हो। आ, मुझे नहीं लग रहा, मुझे भाई चांसेस कम है, इसलिए मेरी टीम में नहीं है। मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, आपको रखना है तो रख लो, नंबर्स आपने देख ही लिए। मोनंक पटेल के बारे में बात करें, एक मैच खेला, 6 रन बनाए, 33 का एवरेज है, प्लेयर बहुत ही बेहतरीन है, टीम के कैप्टन भी हैं, इनको भी लोग इग्नोर कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं यहाँ पे देख लो, 6 रन बनाए इसलिए लोग इग्नोर कर रहे हैं। आज के मैच में मैं मोनंक पटेल से थोड़ा बेहतर उम्मीद करता हूँ कि यार आप टीम के कैप्टन भी हैं, एवरेज भी अच्छा है, 33 का एवरेज बढ़िया होता है। तो आज के मैच में मोनंक पटेल डेफिनेटली मेरी टीम में होंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन में देके रखें, किसी की नज़र नहीं पड़ रही है, लगभग 33% सिलेक्शन परसेंटेज है। आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ मोनंक पटेल थोड़ा बढ़िया करेंगे, मेरी टीम में रहेंगे। बाकी एरोन जोन्स के बारे में बात करें, अच्छे प्लेयर हैं और बॉलिंग भी कर रहे हैं, बॉलिंग भी कर रहे हैं। लास्ट मैच में बॉलिंग की है, बॉलिंग के स्टैट्स तो अवेलेबल नहीं है, बॉलिंग ज़्यादा खास नहीं है, बैटिंग पे थोड़ा ज़्यादा भरोसा रख सकते हो। बाकी बैटिंग देख लो यार, 37 का एवरेज है, दोनों ही टीम में अगर किसी का बेस्ट एवरेज है तो एरोन जोन्स का है। और आज के मैच में एरोन जोन्स से मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई थोड़ा सा और आप बेहतर कर सकते हैं। लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए, विकेट तो नहीं मिले, नहीं मिला है तो बॉलिंग से उम्मीद करो भी मत, एक आध विकेट हो सकता है मिल जाए फॉर्चुनेटली, लेकिन बैटिंग थोड़ी सी बढ़िया है तो आज के मैच में बैटिंग से हो सकता है पचास के आसपास स्कोर कर दें। तो एरन जोन्स को हमारी टीम में हम रख रहे हैं, डेफिनेटली रख रहे हैं। और वाइस कैप्टन अगर करना है तो वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हो, बाकी दूसरे प्लेयर्स के साथ भी जा सकते हो जिसकी बॉलिंग कंफर्म हो और जो बॉलिंग से भी विकेट्स निकाल के दे। बाकी एरन जोन्स अच्छी चॉइस है, अगर आपको करना है तो कर लो। मुकामल्ला के बारे में बात करें, 24 का एवरेज है, 24 का एवरेज है, सिर्फ बॉलिंग कर नहीं रहे हैं तो क्या ट्राई करना चाहिए? आप ही बता दो, कमेंट सेक्शन में लिख दो ट्राई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए, हम थोड़े वैसे बॉलर्स के साथ जाएं या वैसे ऑलराउंडर जो आपको बॉलिंग भी करके दे, या तो बैटिंग एवरेज 35 के आसपास हो। क्लियर मैंने आपको बता दिया। गजानंद सिंह लास्ट मैच 101 रन, भैया बैटिंग ऑर्डर नीचे, कोई फर्क नहीं पड़ता, आए 101 रन बना गए, टीम नहीं जीत पाई लेकिन उन्होंने काफ़ी बढ़िया पारी खेली लास्ट मैच के अंदर। 38 का एवरेज लो यार, एरोन जोन्स से भी बढ़िया एवरेज है, एरोन जोन्स से भी बढ़िया एवरेज है। और मैचेस भी देख लो, इतने कम मैचेस नहीं है, 27 मैचेस हैं, 6 विकेट्स निकाले हैं, बॉलिंग भी शायद मिल जाए, ला, लास्ट मैच में तो बॉलिंग नहीं की है, आज के मैच में हो सकता है बॉलिंग मिल जाए। तो गजानंद सिंह कम लोग ट्राई करेंगे क्योंकि बैटिंग ऑर्डर नीचे, लेकिन मैं आपको बता दूं फर्स्ट इनिंग में अगर बैटिंग आती है तो बैटिंग कंफर्म है, उस, उस कंडीशन में रख सकते हो। सेकंड इनिंग में थोड़ा सा मुश्किल है, या सेकंड इनिंग में वैसे तो आ ही जाएगी क्योंकि यूएसए की बैटिंग भी उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रही कि आपके सेकंड इनिंग में अगर दो सौ ढाई सौ बनते हैं तो आप एक दो विकेट के चेस कर लो, लेकिन सेकंड इनिंग में कंपैरेटिवली कम चांसेस हैं, फर्स्ट में डेफिनेटली आप रख लेना। जहांगीर की बात करें, 19 का एवरेज, क्या बात करना सही है? नहीं है। लास्ट मैच में उनतालीस रन जरूर बना दिए, आज के मैच में कम उम्मीद है तो मैं बिल्कुल भी अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ। जसदीप सिंह 20 मैचेस 21 विकेट 11 का एवरेज, बढ़िया प्लेयर है, फर्स्ट बॉल अगर आती है तो सोच सकते हो, बाकी इनसे भी बेहतर बॉलर हमें नजर आ रहे हैं, इसलिए जसदीप सिंह थोड़ा सा आप नीचे रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में आप रख सकते हो। बाकी कैंजिगे के बारे में बात करें, 35 मैचेस 32 विकेट, लास्ट मैच 34 रन 1 विकेट, तो बैटिंग भी कर सकते हैं और बॉलिंग भी बढ़िया है। और बैटिंग भी देख लो यार, 22 का एवरेज ऐसा नहीं है कि कम एवरेज है, 22 का एवरेज है, बॉलिंग भी अच्छी है। तो कैंजिगे को अपनी टीम में रखना है, बिल्कुल रखना है। सिलेक्शन परसेंटेज आप देख लो 27 के आसपास है। यही तो मैं बोलता हूँ भाई, शुरुआत में जब टूर्नामेंट होता है ना तो विनिंग के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि लोग लास्ट मैच के अकॉर्डिंग टीम बना देते हैं। सिर्फ एक ही मैच हुआ है, टूर्नामेंट आगे बढ़ेगा तो फिर लोगों को भी समझ आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे कैंजिगे आज के मैच में अच्छी चॉइस है, टीम में रख लेना, बैटिंग भी कर रहा है बंदा, बॉलिंग भी कर रहा है, स्पिनर है, और ज़रूरी नहीं है एक ही विकेट निकाल के ले जाए, आज के मैच में 2-3 विकेट भी ले जा सकता है। कैंजिगे बढ़िया चॉइस है। फिलिप्स के साथ लोग जा रहे हैं, 4 मैचेस 6 विकेट और लास्ट मैच में 3 विकेट। सिलेक्शन परसेंटेज 80 के ऊपर, मुझे हंसी आती है यार कई बार, सिलेक्शन परसेंटेज 80 क्यों हो गया क्योंकि लास्ट मैच में 3 विकेट निकाल दिए। लेकिन क्या नंबर ज़्यादा बोल रहे हैं? नंबर्स नहीं बोल रहे हैं भाई। कैंजिगे थोड़ी बेहतर चॉइस है, बैटिंग भी करके देंगे, बॉलिंग भी करके देंगे। लोग फिलिप के साथ जा रहे हैं, मैं कैंजिगे के साथ स्मॉल लीग में जाऊँगा, ग्रैंड लीग में कुछ टीम्स में मेरे फिलिप्स भी रहेंगे। बाकी हम दोस्तों बात करें नेत्रा वाली करके बारे में, 44 मैचेस 70 विकेट, बेहतरीन बॉलर, और लास्ट मैच में भी आपने देख ही लिया, तीन, तीन विकेट निकाल दिए। आज के मैच में भी कुछ ना कुछ विकेट्स हैं, दोनों ही कंडीशन में रख सकते हो, दोनों कंडीशन में विकेट्स निकाल सकते हैं। तो ये दोस्तों हमने सारे प्लेयर्स के बारे में बात कर ली।
किसी के बारे में अगर कुछ रह गया हो, आपको समझना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं वहाँ पे आपको आंसर कर दूंगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और फेवरेट सेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। किसे कैप्टन करना है, कौन हमारा कैप्टन है, जीएल में कैसे कर सकते हो और स्मॉल लीग में कैसे कर सकते हो। तो कॉमन जीएल कैप्टन के बारे में बात करें, टेलर टेलर सबके रहेंगे, ओपनर है, 28 का एवरेज है और विकेट्स भी निकालें, लास्ट मैच में तीन विकेट भी निकालें। और टेलर मेरे हिसाब से स्मॉल लीग में बढ़िया चॉइस है, अगर आपको करना है तो आप भी कर सकते हो। मेरी टीम के भी मोस्ट प्रोबेबली टेलर ही रहेंगे। बाकी एरन जोन्स अच्छी चॉइस है, कैप्टन वाइस कैप्टन की सैंतीस का एवरेज है, प्लेयर अच्छा है। और अगर चॉइस बताऊं, गजानंद सिंह भी अच्छी चॉइस है, जी सिंह को भी आप रख सकते हो, कॉमन जीएल कैप्टन में आपको मिल जाएंगे। डिफरेंट जीएल कैप्टन अगर हम देखें, डिफरेंट कौन सा प्लेयर है जो अच्छा कर देगा, तो भाई संदीप लमिछाने सबसे पहला नाम आ रहा है। फर्स्ट बॉल आती है तो डेफिनेटली तीन से चार विकेट भी ले जा सकते हैं। दोनों ही टीम में सबसे बेहतर बॉलर, सबसे ज़्यादा विकेट संदीप लमिछाने ने निकाले हैं, तो भाई कैप्टन बन सकते हैं, तीन से चार विकेट ले जा सकते हैं अगर फर्स्ट बॉलिंग आती है तो। बाकी सौरभ नेत्रा नेत्रावलकर फर्स्ट बॉल आती है, डेथ ओवर्स डालेंगे, तीन विकेट पिछले मैच में, स्टैट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, कैप्टन बन सकते हैं। गुलशन शाह भी आज के मैच में अच्छी चॉइस है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका है। लास्ट मैच में शायद विकेट नहीं मिला है, बैटिंग से थोड़े से ठीक रन किए थे, बीस तीस रन, आज के मैच में डेफिनेटली कुछ ना कुछ कर सकते हैं। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर। लो सिलेक्शन है मतलब तीस से चालीस के बीच होगा ज़्यादा से ज़्यादा, और बिग रिवॉर्ड मिलेगा अगर अपनी टीम में रख लोगे। मोनंग पटेल जहाँ तक है मेरी टीम में रहेंगे, कोशिश करूंगा मैं अपनी टीम में ले पाऊँ। स्मॉल लीग में अगर नहीं नहीं ले पाऊंगा तो ग्रैंड लीग में जरूर कुछ टीम्स में ट्राई करूंगा। एवरेज देख लो तैंतीस चौंतीस का एवरेज है, प्लेयर अच्छे हैं, टीम के कैप्टन है। बाकी गुलशन झा का भी सिलेक्शन परसेंटेज कम है और कामी का तो बहुत ही कम है। कामी के स्टैट्स भी मैंने आपको बता दिए, बेहतरीन प्लेयर है, बॉलर भी है और साथ ही साथ कुछ बैटिंग भी करके देते हैं, कुछ बैटिंग भी करके देते हैं दिए बॉलिंग सेक्शन में। स्टैट्स काफ़ी कुछ बोल रहे हैं, तीनों में से कोई दो प्लेयर आज के मैच में आग लगा देंगे। तो स्मॉल लीग में दो को रख सकते हो, ग्रैंड लीग में तीनों को भी रख लेना, स्मॉल लीग में एक को रखना है तो एक को भी रख सकते हो। किसी भी एक को रखोगे फर्क पड़ जाएगा भाई, आप विन कर जाओगे अगर वो प्लेयर चल गया तो, क्योंकि ये प्लेयर बहुत ही कम लोगों के पास होंगे। सिलेक्शन परसेंटेज चेक कर लेना, सबका तीस के आसपास होगा या हो सकता है तीस से भी नीचे हो। ये दोस्तों मैंने आपको सारे प्लेयर्स के बारे में बता दिया, आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाकी अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे अगर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए अब हम सीधा टीम्स के बारे में बात करते हैं, क्या हमारी स्मॉल लीग की टीम है और क्या जीएल के कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। दोस्तों अब हम टीम्स के बारे में बात करेंगे, आ, उसके पहले थोड़ा और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट भाई टेलीग्राम है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग इंपॉर्टेंस समझते नहीं है यार, वीडियो देख लेते हैं और उसके बाद फाइनली जाके उनको समझ ही नहीं आता है कि यही टीम है, कौन सी टीम लगानी है। टॉस के बाद ज़्यादातर आपने देखा होगा जो मेरी वीडियो में टीम होती है ना, एक आध दो चेंजेस तो करने ही पड़ते हैं, करने ही पड़ते हैं। और आप देख रहे हो world cup qualifier के शुरुआती मैचेस हैं, तो प्लेइंग इलेवन में भी कुछ चेंजेस हो ही सकते हैं। जब टूर्नामेंट आधा पहुंच जाता है, आपकी टीम जीतने लगती है, तब चेंजेस नहीं होते हैं। बाकी मैचेस में चेंजेस हो सकते हैं, तो चेंजेस के अकॉर्डिंग टीम को मॉडिफाई करना होता है। तो जो फाइनल टीम है वो आपको टेलीग्राम पे मिलती है। कैसी टीम मिलती है? पूरे ग्यारह प्लेयर्स के साथ टीम मिलती है, ग्रैंड लीग की टीम्स भी मिलती है। ये देख लो, लास्ट मैच की भी मैंने आपको टीम प्रोवाइड की थी, पूरे ग्यारह प्लेयर्स कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ। तो इस तरीके की कुछ आपको टेलीग्राम पे टीम मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाके भी ज्वाइन कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पे टैप करोगे तो आप सीधा टेलीग्राम पे पहुँच जाओगे। और क्या फ़ायदे हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ग्रैंड लीग की अपडेटेड टीम, ग्रैंड लीग की पूरी दस टीम लास्ट मैच के अंदर भी दी थी, आज भी मैं कोशिश करूँगा पूरी दस से बीस टीम आपको दूँ। दस टीम इसलिए दी, मैं तो बीस टीम के साथ गया था, दस इसलिए दी थी आपको क्योंकि यार लास्ट टाइम पे दो दो तीन तीन प्लेयर नहीं खेल रहे थे, फर्स्ट मैच था तो लाइन अप भी लेट लेट आउट होती है वर्ल्ड कप वाले मैचेस की, और साथ ही साथ फिर चेंजेस भी थे, तो मैं आपको दस ही टीम दे पाया और मैं खुद ही कम कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाया यार, स्मॉल लीग में ज्वाइन नहीं कर पाया। मैच जरूर अच्छा रहेगा, अभी तक तो मैच कंप्लीट नहीं हुआ है। बाकी यहाँ पे टेलीग्राम पे आपको कुछ और मैचेस की भी वीडियो टीम्स मिल जाती हैं जिनका वीडियोस में नहीं बनाता हूँ, तो टेलीग्राम इंपॉर्टेंट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम सीधा बात कर लेते हैं टीम्स के बारे में। मैंने फ़िलहाल तो थोड़ी कम टीम बना के रखी है, बाकी दस टीम तो एटलीस्ट दस टीम के साथ तो मैं जाऊँगा और दस की दस टीम आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। बीस टीम थोड़ा सा यार अभी एडिट वाला दिक्कत हो जाता है। लास्ट टाइम में आप देखते हैं दस, लगभग दस से बारह मिनट बचते हैं और तभी लाइनअप आउट होती है, फिर टीम एडिट करना, स्क्रीनशॉट लेना, स्मॉल लीग के कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बाकी मैं पूरी कोशिश करूंगा, अगर थोड़ा सा भी जल्दी लाइनअप आउट होती है तो मैं आपको पूरी बीस टीम दूंगा, बाकी दस तो दस टीम्स तो आपको डेफिनेटली मिलेंगी। यहाँ पे देख सकते हो टीम्स मैंने बना के रखी हैं। स्मॉल लीग की टीम के बारे में बात करें, आसिफ शेख मेरी टीम में है, एम पटेल को भी मैंने अपनी टीम में लेके रखा है। एम पटेल के साथ काफ़ी कम लोग जा रहे हैं, मैं अपनी मैं अपनी टीम में रखूँगा, थोड़ा सा रिस्क लूँगा फाइनली। बाकी टॉस के अकॉर्डिंग भी मैं थोड़ा सा देख सकता हूँ। बैटिंग ऑर्डर से बात करें, आर पॉन्डेल हमारी टीम में, टेलर हमारी टीम में और साथ ही साथ गजानन सिंह हमारी टीम में। मैंने एक इंपॉर्टेंट बैट्समैन को मिस किया है। इंपॉर्टेंट बैट्समैन कौन है यहाँ पे? लास्ट मैच में शायद नाइन्टी नाइन बनाया इन्होंने भुर्तेल ने, और इनको मैंने अपनी टीम में जगह नहीं दी है। क्यों नहीं दी है यार? स्टैट्स ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहे हैं और मुझे लग रहा है आज के मैच में थोड़ा जल्दी आउट हो सकते हैं, इसलिए फ़िलहाल नहीं दी। अगर आपको डर लग रहा है तो गजानन सिंह की जगह या मोनिक पटेल की जगह आप रख सकते हो किसको, भुर्तेल को रख सकते हो। मेरी टीम में फिलहाल एम पटेल है, है ना। बॉलिंग सेक्शन से अगर हम ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, मल्ला टीम में, ए जॉन्स टीम में, दोनों ही टीम में। बाकी किसी को फिलहाल मैं नहीं ट्राई कर पा रहा हूँ। बाकी अगर आप आ, किसी एक ऑलराउंडर एक विकेट कीपर को ड्रॉप करके गुलशन झा को साथ जाना चाह रहे हो तो गुलशन झा को भी रख सकते हो, फिलहाल नहीं है। बाकी मेरा पूरा मन है एक्स्ट्रा ऑलराउंडर को लिया जाए, लेकिन एम पटेल के भी चांसेस लग रहे हैं, तो यार मैं थोड़ा सा फिलहाल तो जा रहा हूँ ऑल विकेट कीपर के साथ, लेकिन फाइनली हो सकता है मैं कोई ऑलराउंडर को ट्राई कर लूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से क्या क्या चॉइसेस हैं?
अरी जहाँ दोनों बढ़िया चॉइसेस हैं, दोनों में से किसी एक को अपनी टीम में डेफिनेटली रखना। और अगर आ, दोनों को रखना चाह रहे हो तो ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में दोनों को भी रख सकते हो। करण भी बढ़िया चॉइस है, और लेकिन सबको तो नहीं रख पाएंगे यार, किन्हीं दो में इन दोनों में से किन्हीं एक को रख लेना। मेरी टीम में फिलहाल ए जॉन्सी है और बाकी विकेट कीपर से मैंने एम पटेल को लेकर रखा है। बॉलिंग सेक्शन से थोड़े ज़्यादा बॉलर्स रखना। संदीप लमिचाने सिलेक्शन परसेंटेज हल्का सा कम हुआ है क्योंकि लास्ट मैच में कोई भी विकेट नहीं निकाला है। नेत्रावलकर हमारी टीम में है और साथ ही साथ कामी भी मेरी टीम में रहेंगे और कैनजिगे, चारों मेरी टीम में रहेंगे। चारों के चांसेस आज के मैच में मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ तो भाई होगा। और खासकर जिस टीम की फर्स्ट बॉलिंग आ रही है वहाँ से मैं ज़्यादा बॉलर्स रख लूँगा या ऑलराउंडर्स रख लूँगा। सेकंड इनिंग में थोड़े से कम मैं रखूँगा क्योंकि सेकंड इनिंग में थोड़े से कम विकेट्स गिरते हैं, है ना। तो कुछ इस तरीके की हमारी टीम हो रही है। बाकी तो कोई बॉलर रह नहीं गया है। फिलिप के साथ आप देख लो यार, फिलिप के साथ कितने लोग जा रहे हैं, सिक्सटी सेवन परसेंट जा रहे हैं, लेकिन फिलिप से ज़्यादा बेहतर चॉइस मुझे कैंजिगे लग रही है, इसलिए मैं कैंजिगे के साथ ही जा रहा हूँ, फिलिप के साथ नहीं जा रहा हूँ। डर लग रहा है तो फिलिप को रख लो। कामी मेरी टीम में बाकी है। कैप्टन किसे किया है? कैप्टन मेरी टीम के टेलर हैं। टेलर बेहतरीन, आपके पास बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका रहेगा, टेलर बढ़िया चॉइस है। और साथ ही साथ वाइस कैप्टन की क्या चॉइस है? वाइस कैप्टन की चॉइस ए जोन्स के साथ फिलहाल तो मैं जा रहा हूँ क्योंकि बॉलिंग कर रहे हैं भाई, बॉलिंग कर रहे हैं और बॉलिंग जब करते हैं तो हो सकता है एक आध विकेट मिल जाए। बॉलिंग चांसेस थोड़े से कम ही है, बॉलिंग ज़्यादा बेहतर नहीं है, लेकिन हो सकता है एक आध विकेट ले जाए और बैटिंग में भी बढ़िया एवरेज है। और किसी को अगर करना चाह रहे हो तो किसे कर सकते हो? फर्स्ट बॉलिंग अगर आती है तो संदीप लमीचाने को रख सकते हो। संदीप लमीचाने के साथ काफ़ी कम लोग मिलेंगे आपको। बाकी गजानन सिंह भी अच्छी चॉइस है आज के मैच में। क्यों अच्छी चॉइस है सर? लास्ट मैच में सेंचुरी लगा दी है तो क्या अच्छी चॉइस है भाई? लास्ट मैच में सेंचुरी नहीं लगाई है, आप देखोगे एवरेज भी देखो अड़तीस का एवरेज है और साथ ही साथ बॉलिंग में भी कुछ ओवर्स डाल सकते हैं, पिछले मैच में नहीं डाले, आज के मैच में डाल सकते हैं, तो बढ़िया चॉइस होंगे। तो फिलहाल टेलर और यहाँ पे Amy Jones captain vice captain है, आप यहाँ पे देख सकते हो। आरोन जोन्स है, एमी जोन्स नहीं है। एमी जोन्स तो इंग्लैंड की प्लेयर है भाई, आरोन जोन्स है ये। तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना। बाकी नेक्स्ट टीम के बारे में अगर हम बात करें, फिलहाल कम टीम बना के रखी है, ज़्यादा टीम्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, दस टीम पूरी। टेलर के साथ मल्ला को वाइस कैप्टन इस टीम के अंदर किया है, बाकी प्लेयर्स आप इसमें भी चेक कर सकते हैं। एरोन जॉन्स के साथ संदीप लमीचाने को वाइस कैप्टन किया है। एक बात कॉमन देख रहे होगे, बॉलिंग सेक्शन से मैं ज़्यादा बॉलर्स के साथ जा रहा हूँ, बाकी बैटिंग में यार दो तीन प्लेयर्स को तो हमें लेना ही पड़ेगा, दो तीन प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं तो इसलिए मैं बैटिंग सेक्शन से भी रखूँगा। बाकी लमीचाने के साथ नेत्रावलकर को vice captain, captain vice captain मैंने किया है। और नेक्स्ट टीम आप देखोगे गजानन सिंह के साथ टेलर को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। इस वाले मैच में थोड़े से बैट्समैन पे भी फोकस करना, जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन है ना उनको टीम में रख लेना। मैं बहुत कम आपको ऐसा बोलता हुआ नजर आऊँगा कि बैटिंग सेक्शन से तीन बैट्समैन आप रख सकते हो। मैं आपको हमेशा कहता हूँ एक या दो रखो इन मैचेस में, ऑलराउंडर और बॉलर्स को ज़्यादा रखो। लेकिन आज के मैच में चॉइसेस ही ज़्यादा हैं तो भाई चॉइसेस ज़्यादा हैं तो फिर हमको बैटिंग सेक्शन से भी कुछ प्लेयर्स को रखना पड़ेगा, तो बैटिंग सेक्शन से भी आप कुछ प्लेयर्स को अपनी टीम में रख लेना। ये हमारी टीम्स रही, बाकी जो दस टीम है वो आपको पूरी टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और कोई भी शिकायत हो या कोई भी चीज़ समझ नहीं आई है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, कमेंट में मैं आपको आंसर दे दूंगा। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। मिलते हैं फाइनल टीम के साथ। Thank you and thank you so much.